नशा मुक्ति पर निबंध। मादक द्रव्य सेवन की प्रकृति हजारों वर्ष पुरानी है। अनुसंधान एवं वस्तु निर्माण की शक्ति से युक्त मानवों ने सभ्यता के विकास के साथ एक से बढ़कर एक उपयोगी चीजें खोज ली, उपकरण बना लिए, वस्तुएं निर्मित कर ली। इस क्रम में उन्होंने मादक द्रव्य ढूंढ निकाले एवं उनका प्रयोग करना सीख लिया। भारत के प्राचीन ग्रंथों में सोम और सुरा का उल्लेख इस बात का प्रमाण है कि वैदिक पौराणिक कालीन भारतीय मादक द्रव्य से परिचित थे और विशेष अवसरों पर उसका सेवन करते थे। एक विशेष प्रकार की लता से सोमरस तैयार किया जाता था। इसका पान उल्लास एवं उत्साह की वृद्धि करने वाला माना जाता था। यह नहीं कहा जा सकता कि सोमरस के पान को लेकर मुसीबतें नहीं आती थी। बहुत बार इसको लेकर झगड़े हो जाते थे। मादक द्रव्य सेवन न तो किसी एक देश की समस्या है और ना ही एकदम नई है। फिर भी जिस रूप में यह भारत में उभरी और बढ़ी है वह किसी सीमा तक आयातित एवं नई है। अभी कुछ वर्ष पूर्व तक स्थिति यह थी कि कुछ ही लोग मादक द्रव्य के सेवन में रुचि लेते थे, शेष उससे मुक्त रहते थे। किशोर एवं युवा वर्ग के व्यक्ति प्रायः मादक द्रव्य सेवन से दूर रहते थे, किंतु आज पश्चिमी देशों की तरह भारतीय किशोरों एवं युवाओं में भी यह आदत तेजी से फैल रही है। दुख की बात यह है कि किशोर किशोरी एवं युवक युवती विशेष रूप से इनकी चपेट में आ रहे हैं। इस समस्या का सर्वाधिक प्रभाव महानगरों पर पड़ रहा है। मादक द्रव्य किसी विशेष वर्ग के लोग ले रहे हो, यह बात नहीं। अमीर गरीब, विद्यार्थी अध्यापक, बेरोजगार रोजगार, ग्रामीण शहरी, शिक्षित अशिक्षित, नर नारी, किसी भी वर्ग का व्यक्ति इनका शिकार हो सकता है। यहाँ तक कि कुछ चिकित्सक भी इनके शिकार पाए गए हैं। सामान्यतः मादक द्रव्यों के घेरे में स्वापक एवं संवेदना मंदक द्रव्य या औषधि आते हैं।
अंग्रेजी में इन्हें ड्रग्स कहा जाता है। आज ड्रग्स शब्द का प्रयोग सामान्यतः स्वापक, संवेदना मंदक द्रव्य के अर्थ में ही किया जाता है। ऐसा कोई भी पदार्थ ड्रग्स कहला सकता है जो आहार की सीमा में न आते हुए भी अपनी रासायनिक प्रकृति के कारण जीवों की क्रिया प्रणाली की संरचना पर प्रभाव डालता है। वैज्ञानिक रूप से यह परिभाषा सही होते हुए भी व्यापक है, क्योंकि मादक द्रव्यों के अतिरिक्त ऐसे अनेक पदार्थ हैं जो आहार की सीमा में नहीं आते हैं, तथापि उनका सेवन जैविक क्रिया प्रणाली की संरचना को प्रभावित कर सकता है। मादक द्रव्य अनेक प्रकार के होते हैं। इनके मुख्य चार वर्ग हैं: स्वापक, उद्दीपक, शासक, विभ्रक, उत्पादक। उपर्युक्त चार वर्गों के मादक द्रव्यों को पुनः दो वर्गों में बांटा जा सकता है। एक, सामान्य स्वापक शासक, उद्दीपक या संवेदना मंदक द्रव्य एवं दो, गंभीर समस्या उत्पन्न करने वाले मादक द्रव्य। सामान्य शासक उद्दीपक मादक द्रव्यों में निकोटिन, कैफीन आदि को लिया जा सकता है। सिगरेट के निकोटिन एवं कॉफी के कैफीन भी हानिकारक है, किंतु इनका हानिकारक प्रभाव असंयमित मात्रा में दीर्घकाल तक प्रयोग करने पर पड़ता है। सामान्य शराब अल्कोहल के साथ भी किसी सीमा तक यही बात है, किंतु यह सिगरेट के निकोटीन एवं कॉफी के कैफीन से तुलनीय नहीं है, क्योंकि इसमें व्यसनी बना देने एवं हानि पहुंचाने की क्षमता कहीं अधिक है। बार बार के प्रयोग से व्यक्ति इस पर इस पर निर्भर रहने लगता है। अभिप्राय यह है कि सामान्य तौर पर अधिक खतरनाक न दिखलाई देने वाला पेय भी असंयमित अथवा दीर्घकाल प्रयोग से गंभीर समस्या का रूप धारण कर सकता है। स्वापक अथवा संवेदना मादक द्रव्य इस वर्ग के अंतर्गत मुख्यतः वे मादक द्रव्य आते हैं जो पोस्ते के पौधे से बनाए जाते हैं। इनमें मुख्य है अफीम, मॉर्फिन, हेरोइन, स्मैक आदि। सामान्य तौर पर ये द्रव्य दर्द कम करने, निद्रालुता उत्पन्न करने, सुख बोध देने का काम करते हैं।
यद्यपि सभी व्यापक अथवा संवेदना मंदक द्रव्य आदत का शिकार बना देते हैं, किंतु इनमें हेरोइन एवं स्मैक व्यसनी बना देने की अत्यधिक क्षमता रखते हैं। हेरोइन अफीम का अत्यधिक परिष्कृत रूप है। इसको लेने पर व्यक्ति एक विशिष्ट प्रकार के सुख बोध की स्थिति में चला जाता है और सामान्य होने पर बहुत अधिक कष्ट अनुभव करता है। किसी किसी को भयंकर पीड़ा की अनुभूति होती है। इसके बाद व्यक्ति फिर इसे लेना चाहता है ताकि उसकी बेचैनी और पीड़ा दूर हो सके। हेरोइन की आदत के शिकार लोगों की संख्या काफ़ी अधिक है।